दोस्तों, मेरे हाथ में ये RO ARO 2021 वाला पेपर है और ये पीसीएस 2021 वाले पेपर से बहुत ज़्यादा टफ आया था। तो RO ARO के इस पेपर को क्वालिफाई करने के लिए अगर आपके माइंड में एक प्लानिंग नहीं है तो इस एग्ज़ाम को क्रॉस करना थोड़ा मुश्किल है। मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ आपने आंख बंद करी और पढ़ते जा रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग कि सब कुछ पढ़ लेंगे। सब कुछ ना तो कोई पढ़ पाया है और सब कुछ पढ़कर आपका सिलेक्शन भी नहीं हो सकता है। आपको एक विचार के साथ में जाना पड़ेगा। मतलब पिछले साल जितने भी लोगों ने इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया है वो एक प्लानिंग माइंड में लेकर गए थे। आपको क्या सोचना पड़ेगा, मेहनत तो सभी लोग कर रहे हैं, मेहनत के साथ साथ में आपको अपने दिमाग को भी चलाना है कि आपको डेली बेसिस पर कम से कम एक बार दिन में सोचना है कि मेरी प्लानिंग क्या है, आप किस प्लानिंग से इस पेपर को करेंगे। जैसे आप जानते हैं कि पेपर में 140 क्वेश्चन जीएस के और 60 क्वेश्चन हिंदी के पूछे जाते हैं, टोटल मिलाकर 200 क्वेश्चन हुए। तो माइंड में आप क्या बनाकर चलो कि जैसे मान लो आप हिंदी का पेपर मैं आपको बता देता हूँ, वैसे तो नहीं है लेकिन हिंदी का पेपर आप मान सकते हो ये है, तो आपको एक रेशियो बनाना पड़ेगा। जैसे कि पिछले साल मैंने अपने स्टूडेंट्स को बोला था कि एक रेशियो बनाओ, मतलब आपके 50 क्वेश्चन हिंदी में सही हो जाएं। कितने में से? 60 में से 50 क्वेश्चन हिंदी के हो गए और 140 में से 80 क्वेश्चन यहाँ पर हो गए। तो 80 क्वेश्चन जीएस में सही कर दो, 50 क्वेश्चन आप हिंदी में सही कर दो, तो 8 और 5, 8 और 5 मिलकर हो गए 130, यानी कि 130 क्वेश्चन का टारगेट आपको लेकर चलना पड़ेगा। कुछ क्वेश्चन आप गलत भी करके आओगे तो गलत करने के बाद में फाइनली अगर 120 125 क्वेश्चन आपके सही हो गए तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता है। ठीक है, पिछले साल तो और भी कम नंबर पर काफ़ी बच्चों का सिलेक्शन हो गया था, 115 नंबर पर भी मैंने देखा था कि एक स्टूडेंट सेलेक्टेड था। तो आपको एक प्लानिंग बनानी पड़ेगी। अब कुछ लोग कहेंगे सर हम हिंदी में 50 नहीं 55 नंबर ले आएंगे, लेकिन एक एवरेज सोच के साथ में चलना चाहिए। मान लो हिंदी का पेपर थोड़ा सा टफ आ गया तो उस केस में आप 55 क्वेश्चन नहीं सही कर पाओगे, आप 50 क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। तो मन में आपको सोचकर चलना पड़ेगा कि आप कोई बहुत बड़े टॉपर नहीं है, ऐसा सोचकर मत चलो। ये सोचकर चलो ऑन एन एवरेज हम पचास साठ में से 55 नंबर भले ना ला पाएँ, लेकिन कम से कम हम 50 नंबर तो ला सकते हैं। तो 50 नंबर हो गए हिंदी में और आपके 80 क्वेश्चन हो गए आपके जीएस में। तो 80 और 50 आपको एक माइंड में रूल बनाना है, आपको 80 50 80 50 का रेशियो बनाना है। फिर से बता दे रहा हूँ, आप जब तैयारी करोगे तो आपके माइंड में 80-50 का रेशियो होना चाहिए और उसी रेशियो से आपको तैयारी करनी है। दूसरी चीज़, जब तक आप चीज़ों को डायरेक्शनल वे में नहीं पढ़ेंगे, फोकस्ड अप्रोच के साथ में नहीं पढ़ेंगे, बहुत मुश्किल होगा, मेहनत भी बहुत करनी पड़ेगी सब कुछ पढ़ने में। हमारा जो कोर्स है पूरे यूट्यूब पर आप देख लें, ऑनलाइन कोर्सेस में सबसे लिमिटेड कोर्स है हमारा। हम ऐसा नहीं करते कि आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें पढ़ने को दे दें, एक लिमिटेड दायरे में जब चीज़ों को पढ़ोगे, एग्ज़ाम ओरिएंटेड, पिछले पाँच साल में क्या चीज़ें ज़्यादा पूछी गई उन सब चीज़ों को पढ़ोगे, बाकी चीज़ों को बाद में पढ़ना, सबसे पहले उन चीज़ों पर फोकस करो जो पिछले पाँच सालों में ज़्यादा पूछी गई हैं। उस हिसाब से हमारा कोर्स बनाया गया है। अगर आप मेरे गाइडेंस में तैयारी करना चाहते हैं प्रॉपर तरीके से, तो फिर आप मेरे नंबर पर कॉल करके या फिर व्हाट्सअप करके जानकारी ले सकते हैं। बाकी तैयारी करते रहिए, खुद से भी तैयारी कर रहे हैं तो भी कोई बुरी बात नहीं है, आप मेहनत से पढ़िए, एग्ज़ाम आपका निकलेगा और इस बार के मौके को किसी भी कीमत पर छोड़ना नहीं है। Thank you guys.